Good morning fifth class. Today we again do unit number ten averages जो हमने लास्ट टाइम किया था Averages जिसमें हमने टॉफ़ीज़ का एग्जाम्पल किया था। ये टॉफ़ीज़ का हमने एग्जाम्पल किया था। I hope you have cleared okay हमने एग्जाम्पल किया था राम जो वेजिटेबल सेलर था। एग्जाम्पल नंबर ओके अब हम करेंगे वर्कशीट नंबर वन आज की हमारी जो वीडियो रहेगी वो होगी वर्कशीट नंबर वन की। वर्कशीट नंबर वन हम सॉल्व करेंगे। सबसे पहले है complete the table by finding the averages of these sets. आप इन सेट्स की क्या निकालनी है? Averages निकालनी है। जैसे यहाँ नंबर ऑफ सेट्स आपको दे रखा है। First one is done for you, वो कह रहे हैं पहला फर्स्ट उन्होंने आपको करके दिया है, बाकी आपको करने हैं। वेरी इजी, आसान है। तो हम इसको बहुत इंटरेस्टिंग वे में और ध्यान से देखेंगे तो हमें बहुत आसान लगेगी। ठीक है, तो all are ready? Yes. Number one, जो हम फर्स्ट इन्होंने करके दिया हुआ है उसमें नंबर्स कौन कौन से हैं। जो सेट ऑफ नंबर्स है वो fifteen, twenty one, eighteen, twenty six and thirty. तो सबसे पहले क्या किया, इन सारे नंबर्स का सम कर लिया, सम ऑफ नंबर्स। तो इन सब का सम ऑफ नंबर आप क्या है, वन हंड्रेड टेन। तो वो कैसे किया, ऑब्वियसली प्लस किया इसको, ठीक है, इन सबको प्लस किया, पहले फिफ्टीन को ट्वेंटी वन के साथ प्लस किया, फिर जो आंसर आया उसमें एटीन प्लस कर दिया, फिर जो आंसर आया उसमें ट्वेंटी सिक्स प्लस कर दिया, फिर जो आंसर आया उसमें थर्टी प्लस कर दिया, तो क्या आ गया वन हंड्रेड टेन। अब जो सम ऑफ नंबर्स है, जैसे कि हमारा फॉर्मूला है एवरेज का, sum of number divide by total number of addends. तो हमें सम ऑफ नंबर पहले निकालने हैं, वो हमने निकाल लिए। फिर टोटल नंबर ऑफ अडेंट्स देखने हैं, यानी कि number of, number of addends कितने हैं, तो कितने नंबर ऑफ अडेंट्स हैं, one two three four five, तो कितने हैं फाइव, तो यहाँ लिख देंगे हम नंबर ऑफ अडेंट्स फाइव। तो बस वही फॉर्मूला हम लगा देंगे एवरेज का, क्या है, sum of numbers divide by number of addends. तो सम ऑफ नंबर्स क्या है, वन हंड्रेड टेन, तो यहाँ लिख दिया वन हंड्रेड टेन और divide by number of addends लिख दिया फाइव। तो वन हंड्रेड टेन को फाइव से डिवाइड करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा ट्वेंटी टू। वो कैसे आएगा, आप करके देखो, वन हंड्रेड टेन को फाइव से डिवाइड करेंगे तो कैसे आए, कैसे करेंगे हम डिवाइड, देखो ये वन हंड्रेड टेन लिया हमने, इसको हमने डिवाइड कर दिया किससे, फाइव से। तो फाइव का टेबल, फाइव के टेबल में इलेवन होता है, नो टेन होता है, तो हम क्या करेंगे five to the ten, okay, then one minus zero one and one minus one zero, फिर अगेन हम ज़ीरो यहाँ से लेंगे, अब टेन है तो टेन फाइव के टेबल पे किस पे होता है, टू पे, तो टेन टेन then cross, तो इसका आंसर क्या आ गया ट्वेंटी टू। तो ये देखो यहाँ पे हमारे पास क्या है आंसर ट्वेंटी टू। तो ऐसे ही अब हमने नेक्स्ट सेट करना है। नेक्स्ट में हमारे नंबर्स कौन कौन से हैं, three two seven eight five, three, ठीक है, three two seven eight five. तो इसके अकॉर्डिंग थ्री प्लस टू कितना हुआ फाइव, फाइव प्लस सेवन क्या हुआ ट्वेल्व, ट्वेल्व प्लस एट कितना हुआ ट्वेंटी और ट्वेंटी प्लस फाइव कितना हुआ? ट्वेंटी फाइव तो ये आ गया हमारे पास twenty five sum of numbers और ये टोटल नंबर ऑफ़ अडेंट्स कितने हैं? One two three four five तो कितने हैं? फाइव तो हम क्या करेंगे? ऊपर लिखेंगे सम ऑफ़ नंबर्स नीचे लिखेंगे नंबर ऑफ़ अडेंट्स तो twenty five divide by five क्या हो जाएगा? फाइव क्योंकि फाइव के टेबल पे ट्वेंटी फाइव किस पे आता है? फाइव पे। ठीक है? इजी है ना? यस अब नेक्स्ट करेंगे हम। ऐसे ही हमने नेक्स्ट करना है। Thirty six plus fourteen plus seventeen plus forty two plus one hundred one plus thirty six. तो इसका अब आपको प्लस करना है तो प्लस करके यहाँ लिखना है और इसके टोटल नंबर ऑफ़ अटेंड्स कितने हैं? One, two, three, four, five, six. तो यहाँ पे हम क्या लिख देंगे? सिक्स। ठीक है? और यहाँ पे जो सम आएगा उसको इसके डिवाइड में सिक्स और फिर जो उसको डिवाइड करके जो आंसर आएगा वो हमारा एवरेज। ऐसे ही आपने ये वाला करना है, ऐसे ही ये करना है, ऐसे ही ये करना है, ऐसे ही ये करना है। इसमें आपने कंफ्यूज नहीं होना कि इसके साथ रुपीज़ लिखे हुए हैं। तो रुपीज़ तो एक इसकी क्वांटिटी है, हमें उसको नहीं देखना। हमें क्या देखना है? Twenty eight, forty, twenty two, इनको ऐड करना है। ऐसे सेंटीमीटर लिखा है तो वो उसकी यूनिट लिखी हुई है, हमें उसको नहीं देखना। हमें क्या देखना है? Numbers eight plus twenty five plus thirty two plus nineteen. ठीक है, ऐसे ही ये करना है। वापस क्या बस करना है, फिर टोटल नंबर लिखने हैं को कर देना। ठीक है, तो ये आज आपका होमवर्क है, ये आपको कर कंप्लीट, आपका ये टेबल है पूरी, इसको कंप्लीट करना है। और ये जो अब सेकंड और थर्ड क्वेश्चन है, ये हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, कल करेंगे। ठीक है, तो आज के लिए इतना काफ़ी है बेटा, क्लियर है आपको? तो अब ये ट्राई करो, अगर आपसे नहीं होगा तो आप मुझे कमेंट में लिख सकते हो, मैं आपको दोबारा से दूँगी। ठीक है, ओके बेटा, all the best, take care, God bless you.